नमस्कार, मेरा नाम KRISHNA KANT है। मैं अलीगढ़ UTTAR PRADESH का निवासी हूँ। मैं ज़ाकिर हुसैन दिल्ली कॉलेज इवनिंग का बीए प्रोग्राम का विद्यार्थी हूँ। मैं आज सदन के समक्ष आ, क्या ग्रामीण भारत में नारीवाद एक वास्तविकता है विषय पर अपने अपना वक्तव्य पेश करने जा रहा हूँ और मैं इस मत का पूर्णतः विरोध करता हूँ। सर्वप्रथम मैं ये कहना चाहूँगा कि ग्रामीण भारत में स्त्री की स्थिति है सर्वाधिक दयनीय है, क्योंकि वहाँ की जो ग्रामीण समाज की पुरुष सत्तात्मक और रूढ़िवादी सोच ने स्त्री के अधिकारों को दबा कर रखा हुआ है। अब पुरुषवादी जो समाज है उससे ऐसी स्थिति उत्पन्न हो गई है, ऐसा लगता है कि ग्रामीण नारी को अपने अधिकारों की जानने की क्षमता है वो ही ख़त्म कर दी गई है। मैं स्वयं जो है ग्रामीण क्षेत्र से संबंध रखता हूँ, तो मैं इस ग्रामीण में ग्रामीण क्षेत्र में नारी की स्थिति को अच्छे से विस्तार दे सकता हूँ। जैसे कि मेरे पास इस वक्तव्य को सिद्ध करने के कई उदाहरण हैं। पहला है शिक्षा का अधिकार। तो ग्रामीण भारत में नारी को शिक्षा का अधिकार मतलब सम, उस अधिकार में समानता नहीं है। लोग जो है अपने लड़कों को तो शिक्षा प्राप्त करने के लिए बाहर भेज सकते हैं, परंतु लड़की के साथ ऐसा नहीं है, क्योंकि उन जो है लड़कियों को भेजना ही नहीं चाहते, क्योंकि उनकी सोच रूढ़िवादी है। आ, दूसरा ये कि ग्रामीण भारत में शहरों की तुलना में स्त्री को, महिलाओं को जो है बाहर जाने जाकर नौकरी करने की जो है इजाज़त नहीं है। जहाँ शहर में काफ़ी बाहर जाकर नौकरी कर सकती है, लेकिन गांव में ऐसा नहीं है, क्योंकि उनके परिवारों को, उनके समाज को ऐसा लगता है कि उनकी इज्जत घट जाएगी। यानी लोग कहेंगे कि सब इनकी जो तो लड़की के लड़की के लड़की की कमाई खा रहे हैं, उनकी कमाई से घर चल रहा है, ऐसा उनका ऐसी उनकी सोच में हास्यास्पद है, लेकिन परंतु ऐसा ही है। और तीसरा ये है कि जहाँ शादी के बाद, विवाह के बाद नारी अपने ससुराल जाती है तो वहाँ भी उसके साथ भेदभाव ख़त्म नहीं होता। जहाँ एक पुरुष का जीवन पहले की तरह चलता रहता है, लेकिन जो नारी है उसके साथ जो उसके अधिकार हैं उन पर और बंधन लग जाता है। मतलब जो उसके अधिकारों को कम करने में कोई कसर नहीं छोड़ी जाती। वहाँ पर स्थिति ऐसी बनी हुई है, अगर कोई स्त्री अब विवाह करके आती है तो अगर थोड़ा बहुत उसे समानता के बारे में पता भी है तो तो वहाँ का जो समाज है, वहाँ के परिवार है, वहाँ के लोग हैं, उनके रूढ़िवादी विचारों के दबाव में वो अपने अधिकारों की उसे सुध नहीं रहती। तो अंत में निष्कर्ष में कहना चाहूँगा कि जब तक ग्रामीण भारत में और उसकी सोच में, उसकी रूढ़िवादी विचारों में परिवर्तन नहीं होता, तब तक जो ग्रामीण भारत की स्त्री है, नारी है, उसकी स्थिति नहीं सुधर सकती। इसी के साथ मैं अपने वक्तव्य को, वाणी को विराम देना चाहूँगा। बहुत बहुत धन्यवाद।